सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूटूब चैनल को और दबाइए बैल आइकन ताकि आप आसके हमारी आने वाली वीडियो बढ़े ही असानी से लेकिन बिल्कुल असान नहीं कह सकते इसमें भी हमें आज के ताइम में ध्यान देनी की जरूरा है चोटी बाप तो को ध्यान रखना जरूरी है तो आज की वीडियो में हम यहीं देखेंगे कि इसके वारे में वहम देखेंगे और इनमें से काफी वह जो किस तरह से कॉशन आ सुबह की जो वीडियो होगी और शाम की जो वीडियो होगी उसमें हम आपको most important question के बारे में बताएंगे और उनका mock test भी लेंगे इस ग्रूप में आपको 10 unit के PDF study notes दिये जाएंगे इसके अलावा आपको 2012 से लेकर 2019 तक topic wise old paper PDF दी जाएगी और इसके साथ साथ आपको हर unit में most important repeated question की PDF दी जाएगी तो दोस्तों जल्दी से जल्दी हमारे इस group को join कीजिए और अपनी study अच्छे से कीजिए लिंक वीडियो description box में दिया हुआ है तो चली दोस्तों सबसे पहले हम देखते हैं कि teaching क्या है यानि कि सिक्सन क्या है इसको हम basic तरीके से समझने की कोशिस करते ह अब देखिए teaching के अंदर जो सबसे पहली बात आती है वो यह है दोस्तों सिक्सन पूर्णता है एक समाजिक परकिरिया है यानि कि teaching जो है वो एक social activity है अब देखिए ये किस तरीके से है कि हम जो teaching है वो कहीं से भी कैसे भी किसी भी तरीके से सीख सकते है इसके लिए यह मिलता है आता जाता है तो वो बहुत कुछ चीजे सीखता है और अब देखिए जैसे हमने देखा होगा कि हमारे बड़े बुजूर्ग है उन्होंने वो कभी ज्यादा स्कूल में नहीं गए लेकिन उन लोगों को हम से ज्यादा ग्यान होता है क्योंकि वो समाज के अंदर र बात करें तो वर्तमान में सिक्षन को वर्तमान में सिक्षन को तुरी धुर्विय सरंचना के रूप में सविकार किया गया है अब देखिए अब यहां पे टीचिंग को थोड़ा सा समझने की कोशिस करते हैं अब जैसे मैंने एक चीज तो बताई कि आपको हम कहीं भी कैसे ही सीख सकते हैं और दूसरा जो हम सीखते हैं वो कैसे सीखते हैं दोस्तों वो हम एक टीचर के थ्रू सीखते हैं अब देखिए अगर हम समाज में सीख रहे हैं ठीक है समाज में तो क्या है कि हम हो सकता है कि एक जो एक चीज है वो हो सकता है एक साल के अंदर जाके सीखे या आप बिलकुल असानी से समझ जाओगे अब देखिए अब यहीं पे एक एक्जामपल लेकर चलते हैं हम research का example लेकर चलते हैं मैंने आपको research करवाई दस दिन रिसर्च करवाई तो उसमें आपको पता चल गई पूरी की पूरी जो रिसर्च है वो आपको पता चल गई क्योंकि मैंने आपको टीच किया एक टीचर के तरह मैंने आपको टीच किया तो वो आपको पता चल गई और दूसरे तरीके से अगर आप वो अपने आप पिचर शिखाता है दोस्तों तो उसके अंदर क्या होता कि इक सिष्टम होता है एक time limit होती है और उसमें एक तरीका होता है सीखने का तो actual माहिने में देखा जाये तो teaching इसे कहते हैं यानि कि systematic ढंग से जो हमें कुछ सिखाये कोई नई चीज़े सिखाये या हमें improvement करें तो उसे हम क्या कहते हैं teaching कहते हैं और teaching के अंदर मुख्य रूप से क्या होता है दोस्तों ये त्री धुर्विय माना जाता है और इसके अंदर तीन बाते मुख्य रूप से आती एक होता है शिक्षन यहां पर सिक्सक भी आ सकता है यानि कि जो हमें सिखा रहा है यानि कि टीचर सबसे पहले आएगा टीचर यानि कि जिससे हम सीख रहे हैं अब टीचर यह नहीं है कि कोई आदमी हो इसके अंदर कुछ और चीज़े भी हो सकते जैसे कि कंप्योटर में recorded वीडियो है या कुछ और चीज़े हैं यानि कि सबसे पहली चीज़े है कि जो सिक्सन है यानि कि जिससे हम सीख रहे हैं दूसरे सिक्षार्थी यानि कि जो बंदा सीख रहा है वो हो गया तीसरा आता है पठ्थे करम सिखाने के प्रयास किये जाते हैं यानि क कि तीसरा चीज कि है कि दोस्तो हमारे पास जो पठ्थे करम है जो हमारे पास स्टडी मैटीरियल है वो बहुत ज़्यदा इंपोर्टेंट रॉल करता है तो इसमें से एक कोशन पहले आया है दोस्तो तो ये चीज़ आपको थोड़ा ध्यान में रखने की ज़रूर्ट है और इसके अंदर और भी काफी तरह की चीज़े हैं जैसे कि हम देखते हैं सिक्षया के चेतर में सिक्षन सबसे परमुख है सिक्षन एक समाजिक प्रकिरिया है सिक्षन सब्द सिक्षया सेवना जिसका अर्थ है सिक्षया प्रदान करना तो यहां से दोस्तो आप बेसिक पढ़ सकते हैं यहाँ पर हमने बताई हैं इंग्लिश और हिंदी में दोनों में बताई हैं कि यहाँ से आप देख सकते हैं अब एक चीज आते हैं दोस्तों की definition of teaching अब देखिए परिभासा teaching की परिभासा क्या है इसमें से एक दोबार question आये तो यह आपको देखना जुरूरी है यह हमने English हिंदी दोनों में दिया है यहाँ पर हमने English में दिया है और उपर हमने हिंदी में दिया है तो देखिए सबसे पहले हम बात करते हैं कि world book of encyclopedia के इ इसके इनुसार क्या है शिक्सन एक ऐसी प्रिक्रिया है जिसमें एक वेक्ति दूसरे वेक्ति को ग्यान कोसल तथा अभी रूचियों को सिखाने या प्राप्त करने में सहायता करता है यानि कि इसमें क्या होता कि एक बंदा दूसरे बंदे को ग्यान कोसल और अभी रूचि प्रिभासित की जा सकने वाली किर्याओं के माध्य से घटित होती है अब देखिए इसे हम सिंपल भासा में समझने की कोशिस करते हैं अब थोड़ी देरे पहले मैंने आपको बताया था कि टीचिंग एक टीचिंग वह जिसके अंदर हम किसी क्लास के अंदर बैठ के कोई एक सिस्टमेटिक ढंग से अच्छे ढंग से हमें सिखा रहा है तो वह क्या है वह एक टीचिंग है यही चीज इन्होंने कहीं है तो यह जो प्रिभास है दोस्तों आप देख लेना क्योंकि इन में से कई सब्सक्राइब करने में थोड़ी दिक्कत पता नहीं कैसे होगी यह जो लाइन है यहां बागी चलो हम अपने कंटेंट पर ध्यान देते हैं कि सिक्षन अब देखें गेज के इनकसार सिक्षन एक प्रिक्रिया का पारस प्रिक प्रभावत जिसका उदेश्य दूसरे वेक्त तो यह सारी चीजे होती है और वह यहां पे दो और यह दी हुई है दोस्तों अब प्रिभासा यह दोनों आप पढ़ सकते हैं आप पढ़ लेना और यहां पे हमने इंगलीस में भी दिया अगर कोई बात हिंदी हैं समझ में ना आए तो अब बात आती है दोस्तों सिक्षन क विशेस्ता ही क्या होती है अब देखे इसमें देखते हैं सिक्षन वालक के वेभार में प्रिवर्तन करने की प्रकिरिया है अब ही जो हमने बात कही जो बच्चा है उसमें हम improvement करने की कोशिस करते हैं, उसे कुछ बदलाव लाने की कोशिस करते हैं सिक्षन एक उदेश्य पूर्ण परकिरिया है, यानि कि हमारा जो teaching है उसका उदेश्य होता है, उसका एक aim होता है कि हमें क्या सिखाना है ऐसे नहीं है कि मन में आया है, वो ही पढ़ा दिया, नहीं, ऐसा नहीं है सिक्षन समाजिक व्यवसाइक परकिरिया है, सिक्षन जो है, वो socially भी है और व्यवसाइक यानि कि जिससे हम कुछ अपना रोजगर उत्पन करशते वो भी है सिक्षन के अंदर दोनों तरह की चीज़े आती है, सिक्षन विकास आतमक परकिरिया है सिक्षन से क्या है कि हमारा विकास होता है, हमारे सोचने समझने की सक्ती है, वो बढ़ती है सीक्षन एक तार्किक प्रकिरिया है अब देखे सीक्षन जब हम करते हैं तो हमारे अंदर काफी तरक्वितरक होते है यानि कि और गुमेंट होते है कि ये चीज ऐशे तो ऐसे किंव वह वह से क्यों नहीं है इस तरिके से में अर्गुमेंटकर करते हैं आर्गध करने कि जो हमारी संभावना वह ज्यादा बढ़ Flynn कि है आपई आप देख्जि यह थोड़ा सा ओल्ड बात इनोंने थोड़ी सी कहे लिंद कि सिक्षिन यह सामने प्रिक्रिया पहले होता था लेकिन आज के टाइम में हम जैसे की मुवाइल से पढ़ सकते हैं आप जैसे अब मुवाइल से पढ़ रहे हो तो मैं आपके सामने नहीं हूँ मैं मेरा दूसरा काम कर रहा हूँ तो ये पहले की परिवहासा हम कह सकते हैं पहले का गुण सिक्षन प्रेरना अत्मक प्रकिरिया है सिक्षन हमें प्रेरना देती है आगे बढ़ने की सिक्षन एक कुसल निर्देशन है सिक्षन हमें अच्छे तरीके से डायरेक्षन देता है कि हमें अपनी जिंदगी में क्या करना चाहिए सिक्षन त्री मुखी परकिरिया है अब देखें सिक्षन त्री मुखी परकिरिया के वारे में मैंने आपको पहले ही बताया था सिक्षन ओपचारिक अनौपचारिक परकिरिया है अब देखें ओपचारिक और अनौपचारिक मैंने आपको बताया था कि informal और formal क्या होती है formal के अंदर क्या होता है कि जिसके अंदर हम अच्छे से communicate करें और informal ये होते हैं कि जिसमें हम अच्छे से communicate ना करें तो ये दोनों तरह की परकिरिया होती है क्योंकि अब देखिए जैसे कि मान के चलिए मैं आपको अभी यूटूब के जरीए पढ़ा रहा हूँ तो हो सकता है कई स्टूडेंट ये एक मिनट की वीडियो देखके चला जाए यानि कि अनुप चारी के इन फॉर्मल कमिनिकेशन करें और दूसरे है कि वो हो सकता है वो कमेंट भी करें अच्छे से पढ़े भी सारी चीज़ करें तो वो होगी फॉर्मल तो इस तरीके से हम इसे कह सकते हैं अब आगे आती है दोस्तों टीचिंग अवधारना या फिर सिक्षन को प्रभावित करने वाले कारक फैक्टर एफेक्टिंग लर्निंग अब इसके अंदर क्या होता है कि एडमस महुद्य के उनसार सिक्षया को दवी मुखी प्रकिरिया माना है जिसमें सिक्षया को सिक्षयार्थी दो व्यक्ति सम्मिली ता है अब देखे दोस्तों अभी हमने पढ़ा कि सिक्षन वो त्री मुखी प्रकिरिया है और इन्होंने दवी मुखी परिकिरिया बताई है, तो हर जो ठिंक रहे हैं, उसकी अलग-अलग definition हम कहे सकते हैं, उनके सोचने का तरीका अलग-अलग हो सकता है, ठीक है, अब देखें, सिक्सन को प्रभावित करने वाले कारक, सिक्सन कहां-कहां से प्रभावित होता है, कैसे थोड़ा सा बताए, वो बहुत कुछ सीख जाए, और दूसरा बच्चा जल्दी से ना सिखे, तो यह होगी, व्यक्तिकल, व्यक्तिगत भिंता है, सिक्षन उदेश से, हमारा सिक्षन उदेश से भी होता है, कि हमें कलास में इन दस बच्चों पे ज्यादा फोकस करना है, य हमें, कि तरीके से बढ़ाना है, अब जैसे कि हम मान के चलते हैं, कि मैं դो दिन में एक वीडियो आएगी, तो वो क्या हो कि उस से हमारी read teaching हो slow हो जाएगी, और वातावारन का प्रभाव अब वातावरन का भी बहुत प्रभाव होता है अगर हम teaching करें और साइड में बहुत सोर आ रहा है ट्रैफिक का और काफी तरह का तो काफी disturbance होगी अच्छे से teaching नहीं होगी सिक्सन की कुसलता जो हमारा सिक्सक है जो हमें पढ़ा रहा है उसमें कितनी योगिता है वो होगी साहिक सामगरी का उपयोग यानि कि जो teaching यानि कि जो हम पढ़ाने के लिए यूज कर रहे है teaching material यूज करें वो कितना अच्छा है उस पे भी हमारे teaching depend करती है अब देह सिक्सन के सिधांत क्या है सिधांत काफी तरह के सिधांत दोस्तों इनके बारे में हम ज़्यादा details से नहीं पढ़ेंगे बस थोड़ा पढ़ेंगे क्योंकि इस में से बहुत ज्यादा question नहीं आता है अब देखिई सिक्सन से सम्बंदित होने का सिधान्त जो हमारा सिक्षन है वो हमारे जिवन से सम्बंदित होना चाहिए ऐसा होना चाहिए जो हमारे जिंदगी में आगे काम आए उदेश्य निर्धारन का सिधान्त यानि कि जिससे हमारा कुछ उदेश्य पूरा होता हो ऐसी हमारी teaching होनी चाहिए किरिया सिलता का सिधान्त यानि कि जिससे हम आगे बढ़ के आगे काम कर सके किरियान वितर रहे यानि कि creative रहे यह हम कह सकते हैं व्यक्तिगत भिन्ता का सिधान्त और इसके अंदर क्या होता है कि हम किसी हम और लोगों से कुछ अलग मन्स के यानि कि जो लोग सीख नहीं रहे उनसे ज़्याद हमारे अंदर advantage आए तो यह काफी तरह की यहाँ पर सिधान्त दिये दोस्तों यह आप असानी से पढ़ सकते हैं इनमें अगर आपको कोई भी किसी भी तरह की दिक्कत आये तो आप हमसे पूछ सकते हैं और आगे देखते हैं दोस्तों एक इसमें से कोश्चन आता है दोस्तों सिक्सन सुत्र में से कोश्चन आता है एक दो बार कोश्चन आया है कि इसका क्या होता है ग्यात से अग्यात की और सरल से कठिन की और ग्यात से अग्यात की और अब देखे हमें कोई चीज पता है एक छोटी सी चीज पता है और उस चीज के इस्तमाल करके हम बड़ी चीज निकाल के लेके अब हम सिंपल सा एक्जामपल लेके चलते हैं कि जैसे न्यूटन का ग्रेविटेशनल फोर्स था ठीक है उसके अनुसार उसको वो एक छोटी सी चीज पता थी उसके बाद हमने हवाई जहाज उढ़ाया ठीक है यानि कि जो चीज हमें थोडी सी पता है और उसके बेस पे हम बड़ी चीज खोजे तो उसे हम कहते हैं ग्यात से ग्यात की और फिर है सरल से कठिन की और अगर हम कोई काम सरल तरीके से कर रहे हैं और कोई दूसरा काम है वो बहुत ज़्यादा कठिन हो रहा है तो उसको किस तरीके से असान बना सकते हैं तो यह है पर्तेक्स से प्रोक्स की और अब देखिए पर्तेक्स और प्रोक्स क्या होता है पर्तेक्स होता है जो हमारे सामने बिलकुल अच्छे से दिखे यानि कि जो सच होता है ना सच से एसत्ते की और हम ये चीज कह सकते हैं संपूर्ण से अंस की और यानि कि जो चीज हमें एक बड़ी चीज पता है ठीक है कि हवाई जहाज उड़ता है तो उस हवाई जहाज में क्या-क्या सिधान्त लगे हैं किस से उड़ता है और उनके सिधान्तों को यूज करके हम और अपने जिंदगी में क्या इंप्रूमेंट कर सकते हैं क्या और नई डिवाईस बना सकते हैं तो वह होता है दोस्तों और ये सारी चीज आप एक पर देख लेना क्योंकि में से कोश्चन आया है और इवनिंग की जो दोस्तों हमारे पास सिक्सर उदेसे यानि कि हमारा जो हम टीचिंग कर रहे हैं उसका एम क्या होना चाहिए ठीक है वो हम देखते हैं अब देखिए यहाँ पर हिंदी इंगलिस दोनों में दिया है हम इंगलिस में पढ़ने के कोश्चिस करते हैं टीचिंग टू ब्रिंग change in the behavior of student अब ये बात हमने कितनी बार पढ़ ली दोस्तों कि हम teaching का main उदिश से क्या होता है कि जो student है उसके behavior में change लेकि आना और ये जो question है ना दोस्तों ये कम से कम तीन बार आज तक आ चुका है कि सिक्षन का उदिश से क्या है इसका सबसे main उदिश से जो हम जिसे हम सिखा रहे है उसके वैवार में परिवर्तन आए positive परिवर्तन आए ठीक है और ये है आगला हमारा to improve the learning skill of student अब जो उसने जो आज तक पढ़ है उसमें किस तरीके से हम improve कर सकते हैं वह है आगे है ट्रेनिंग शार्पिंग विहेवियर अन कंड़क्ट अब देखिए जैसे हमारी आई टी आई वगरा होते हैं उसके अंदर हम क्या करते हैं कि प्रैक्टिकली कुछ करके दिखाते हैं उनको वैवासाइक तरीके से हम चीजे बनाना सिखाते हैं और मोटर गार्डी विगराठ ठीक करना सिखाते हैं तो उनकी जो विहेवेर हैं उनको बहुत अच्छा बनाने की कोशिस करते हैं उनके अदर काफी अच्छा improvement लाने की कोशिस करते हैं acquisition of knowledge, यानि कि ग्यान को प्राप्त करने की हम उनके अंदर आदत डालते हैं, कि किस तरीके से ग्यान को प्राप्त किया जाए, और formation of belief, अब देखिए, सिक्सन के दवारा, टीचिंग के दवारा हम विश्वास जगाने की बात करते हैं, अब देखिए, जो पहले जो होता था हमा हमारे क्या होता था कि कोई भी जैसे बिमारी होगी, कुछ भी हो गया, तो लोग सोचते थे कि इसमें तो भूत घुश गया है, इसमें तो यह हो गया, माता आगई, यह हो गया, वो हो गया, लेकिन उस टाइम लोग यह नहीं मानते थे कि यह एक बिमारी है, लेकिन आज के time मे this जैसे जैसे हम पढ़ते जारहे तो हमारा जो अंहल विश्वास हो वह खतम होता जारह और जो science है उसके इंदर हमारा विश्वास बढ़ रहा एं तो इस तरी के से formation of belief तरी कि हमारा जो विश्वास है वो बढ़ता जारह रहा है teaching के जरीए तो दोस्तो ये थी आज की हमारी teaching की कुछ मुखे मुखे important बाते और इन में से कई question आये हैं वो evening की जो वीडियो होगी वो इसी notes में से होगी तो जो evening का जो mok test होगा दोस्तो वो आप अच्छे से करना उसके अंदर हम वही question देंगे जो बारवार repeat होते हैं तो दोस्तो आज के लिए बस इतना ही और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छे लगी तो इसी वीडियो को like कीजिए share कीजिए comment कीजिए और दोस्तो अगर आपने अभी तक हमारा channel subscribe नहीं किया है और घंटी का बटन जरूर दबाईए ताकि आप हमारे आने वाली वीडियो को असानी से देख सके हैं थैंक्यू दोस्तो